हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हो आप लोग। Welcome back to Bfx Factory once again and Unreal Engine का और एक वीडियो पे आपका स्वागत है। सो, आज का वीडियो ट्यूटोरियल नहीं होगा, एक breakdown होगा, थ्री डी एनवायरनमेंट सीन का breakdown होने वाला है। सो, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, जैसे आप देख सकते हो यह है हमारा बेसिक सा सीन। सो, इसको हम पूरा का पूरा breakdown करेंगे ताकि आपको पता चले कि मैं यहाँ पे क्या क्या ऐड किया हूँ, क्या क्या एलिमेंट्स ऐड किया हूँ। ओके, सो सबसे पहले मैं इन सब को हाइड कर देता हूँ। सो इन सबको कर देते हैं हाइड, जो भी एलिमेंट्स है, लाइट है, एसेट्स है, जो भी है, सबको हाइड कर देता हूँ। ठीक है, वन बाय वन मैं आपको दिखाऊंगा। सो, सबसे पहले हम यहाँ पे लाइट क्या क्या ऐड किए हैं वो हम आपको दिखाएंगे। ठीक है, जैसे बेसिकली जब भी हम एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं तो सबसे पहले लाइट सेटअप करते हैं। ओके, सो सबसे पहले मैं यहाँ पे जाता हूँ अपना लाइट फोल्डर पे एंड इसको ओपन करता हूँ। सो यहाँ पे वन बाय वन पहले डायरेक्शन लाइट को इनेबल करते हैं, उसके बाद एक्सपोनेंशियल हाइट फॉग मैंने ऐड किया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक sky atmosphere and sky light add किया है। ठीक है, जो भी बेसिक होता है रेगुलर हम यूज करते हैं। एंड अगर आपको लाइट सेटअप सीखना है unreal engine के अंदर तो मेरे चैनल पे बहुत सारे ट्यूटोरियल्स है, आप जाके देख सकते हो, बहुत ही ईजी प्रोसेस है। ठीक है, उसके बाद मैंने यहाँ पे ऐड किया है पोस्ट प्रोसेसिंग वॉल्यूम एंड उसके बाद यहाँ पे H D R I. Okay, बस इतना ही है और ज़्यादा लाइट सेटअप के लिए कुछ भी नहीं है। और उसके बाद मैं यहाँ पे H D R I backdrop पे मैं आपको दिखा देता हूँ। आप यहाँ पे कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है। ठीक है, सो ये रहा हमारा बेसिक लाइट सेटअप। उसके बाद हमने यहाँ पे ऐड किया है एक लैंडस्केप। ओके, सो चला जाता हूँ नीचे, यहाँ पे है हमारा लैंडस्केप। ठीक है, आप देख सकते हो। और इसका जो मटेरियल है हमने quixel से ही डाउनलोड किया है, मैं आपको दिखा देता हूँ फिर भी। सो इसको सिलेक्ट करते हैं एंड इसका नीचे डिटेल्स पे जाते हैं, यहाँ पे है उसका लैंडस्केप मटेरियल। ठीक है, सिंगल मटेरियल ही यूज़ किए हैं, ब्लेंड मटेरियल नहीं यूज़ किए हैं, बहुत ही सिंपल है। ठीक है, एंड इसका जो टाइलिंग है एक्स एंड वाई को जीरो पॉइंट वन रखे हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पे हमने एक रिवर ऐड किया है। सो यहाँ पे हमारा रिवर, ठीक है, आप देख सकते हो, बहुत ही सिंपल है। आपको सिंपली यहाँ पे ये जो सर्च बॉक्स है यहाँ पे वाटर सर्च करना है एंड यहाँ पे आपको मिल जाएगा वाटर बॉडी रिवर और सिंपली इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। उसके बाद हमने यहाँ पे कुछ थ्री डी रॉक्स भी ऐड किया था जो कि quixel से ही था। सो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा वाला मैंने डाउनलोड किया था। सो quixel पे जाते हैं एंड यहाँ पे अगर मैं लोकल पे जाता हूँ तो ये सब जो रॉक एसेट है, ये वाला, ये वाला, ये वाला, जितना भी थोड़ा वाइट टाइप का है, ये सब मैंने डाउनलोड किया है। ठीक है, सो उसको मैं अभी एनेबल कर देता हूँ, आपको पता चल जाएगा किस तरह से मैंने सजाया है। ओके, सो यहाँ पे देख सकते हो सेम रॉक जो मैंने चार पांच रॉक मैंने डाउनलोड किया है quixel से, उन्हीं सबको मैंने डुप्लीकेट कर करके किसी का स्केल चेंज करके रोटेट करके यहाँ पे यूज किया है। ठीक है, वो सब यहाँ पे सेम रॉक्स को ही मैंने यूज़ किया है। सो दूर जाके आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, बहुत ही सिंपल है।
ओके, सो उसके बाद मैंने यहाँ पे ऐड किया है कुछ आ, क्या बोलते हैं ट्री, मेगास्कन ट्री, ये वाला यूरोपियन हॉर्नबर्न का। तो उसको भी मैं यहाँ पे एनेबल कर देता हूँ। सो इसको हाइड करते हैं एंड यहाँ पे है हमारा ट्री मैनुअल। ट्री मैनुअल इसलिए लिखा हूँ क्योंकि कुछ मेगास्कन ट्री मैंने यहाँ पे अपने हिसाब से रखा था, ठीक है। इस तरह से मैं यहाँ पे इन सब को मूव कर सकता हूँ। ओके, और यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ इस फोल्डर पे जाके, यहाँ पे geometry and pivot painter. So इन सब को मैंने यूज किया है यहाँ पे। ओके, सो अभी अगर आप बोलोगे कि इसका कलर चेंज कैसे हुआ है, ठीक है, सो उसके लिए मैंने यूज किया है blueprint global foliage actor. Okay, इसको इसको अगर मैं क्लिक करता हूँ तो उसके नीचे यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शन है। विंड का ऑप्शन है, सीजन का ऑप्शन है जो हमें कलर चेंज करने का ऑप्शन देता है, ठीक है। देख देखिए जैसे मैं डिक्रीज़ करता हूँ तो ये ग्रीन हो जाएगा, इंक्रीज़ करूँगा तो वो अपना कलर चेंज कर देता है। एंड ये आपको कहाँ पे मिलेगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप यहाँ पे कंटेंट पे जाओगे इस तरह से नीचे आपको मिलेगा मेगास्कन प्रीसेट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे जाना है एंड यहाँ पे आपको मिलेगा M S foliage material. So इसके अंदर जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मिल जाता है ग्लोबल फोलिएज एक्टर, यहाँ पे डबल क्लिक करना है एंड ये जो है इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। ओके, इस तरह से आपको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। तो देख सकते हैं उसका कॉपी हो गया एक, ठीक है। तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। उसके बाद मैंने सेम मेगास्कन ट्रीज को यहाँ पे एज ए फोलिएज यूज किया है। सो, अगर मैं यहाँ पे इंस्टेंट फोलिएज एक्टर को एनेबल करता हूँ तो आपको सब के सब दिख जाएंगे, ठीक है। ओके, जितना भी मेगास्कन ट्रीज है वो सब यहाँ पे ऐड किया गया है एंड कुछ ग्रासेस भी हम यहाँ पे ऐड किए हैं, ये आप देख सकते हो ये वाला। सो, ये जो ग्रासेस है थ्री डी प्लान से मैं आपको दिखा देता हूँ quixel पे कौन सा वाला है ताकि आप जान सको। सो, अभी मैं जाता हूँ लोकल पर और अगर नीचे जाता हूँ तो ये है कुछ ग्रासेस, ये वाला, ठीक है। ये नाम देख लो आप, आप पता लगा सकते हो कौन कौन सा हमने यूज़ किया है। सो, इन सबको मैंने एक्सपोर्ट करके यहाँ पे ऐड कर दिया है एज ए फॉलिएज। उसके बाद इसके पीछे हम लोग एक कास्टल ऐड किए हैं, मैं आपको एनेबल करके दिखाता हूँ। यहाँ पे फोर्ट, तो इसको कर देते हैं एनेबल। तो ये है हमारा जो फोर्ट या फिर कास्टल जो भी बोल सकते हो, ठीक है। ये हम तीन बार कॉपी किए हैं सेम चीज़ को एंड रोटेट करके रखे हैं। सो, इसको कहाँ से डाउनलोड करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सो सिंपली आपको स्केच पे जाना है एंड ये वाला जो मॉडल है ये आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो, या फिर अगर आपका खुद का कुछ मॉडल है तो वो सबसे बेहतर रहेगा, ठीक है। सो ये है उसका नाम एंड ये है आर्टिस्ट। सो आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो एंड इनको क्रेडिट भी दे सकते हो। ओके, सो इसको मिनिमाइज़ करते हैं। सो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये तीन बार हमने आ, इसको ऐड किया है, रोटेट किया है एंड स्केल करके थोड़ा सा एडजस्ट करके यहाँ पे यूज़ किया है, ठीक है। एंड आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो कैस्टल है या फिर फोर्ट जो भी बोल सकते हो, इस पर भी मैंने कुछ मेगा स्कैन ट्री को ऐड किया है फॉलिएज का यूज़ करके, ठीक है। सो अगर आपको फॉलिएज क्या है नहीं पता तो यहाँ पे सिलेक्ट मोड पे जाने से हमको यहाँ पे फॉलिएज का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पे बहुत सारे ग्रासेस एंड ट्रीज़ को यूज करके आप यहाँ पे ब्रश कर सकते हो एंड सारा का सारा जो थ्री डी ट्रीज़ या फिर थ्री डी प्लांट्स है सब यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। और अगर आपको फॉलिएज के बारे में ज़्यादा चीज़ जानना है तो मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियोस है, जाके देख सकते हो। ओके, सो अभी वापस आते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो बस कुछ ही चीज़ें ऐड की हैं एंड यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन सीन यहाँ पे बन चुका है। ओके, बस आपको थोड़ा सा टाइम दे के अच्छे से इसको सजाना है। एंड उसके बाद मैं अगर इसको छोटा कर दूँ, यहाँ पे लिखा है डेकल्स, सो कुछ डेकल्स भी यूज़ किए हैं मैंने यहाँ पे। ये पत्ते जो गिरे हुए हैं ज़मीन पे, मैं अगर इसको ऑन ऑफ करता हूँ तो आप देख सकते हो, ठीक है। डेकल्स are like stickers, इसको आप कहीं पे भी रख सकते हो, ठीक है, आप देखो, ठीक है। सो इन सब के बारे में मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियोस है, एनवायरनमेंट क्रिएशन पे वीडियोस है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। सो इसका मैंने ट्यूटोरियल इसलिए नहीं बनाया क्योंकि थोड़ा सा टाइम लगा, ठीक है। अगर मैं बनाऊंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, सो इसलिए मैं इसका सिर्फ breakdown ही दिखा रहा हूँ। सो छोटा सा वीडियो था, breakdown वाला था, ट्यूटोरियल नहीं था। सो मेरा नेक्स्ट वीडियो सब बहुत सारे ट्यूटोरियल्स आने वाले हैं। अगर आपको आज का ये breakdown वीडियो अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर देना। और unreal engine आपको अगर सीखना है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बहुत सारे वीडियोस है एंड बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं, बहुत ही यूजफुल वीडियोस। सो मिलते हैं अगले वीडियोस पे। Have a nice day.